Hello students, welcome to Little Zoologist. Last lecture में मैंने आपको फंक्शनल ग्रुप का नोमेनक्लेचर सिखा दिया था। होपफुली आपको समझ में आया होगा एंड अब आप क्वेश्चन कर पा रहे होंगे जितने भी नोमेनक्लेचर वाले हैं। किसी क्वेश्चन में डाउट है, कुछ पूछना है, कुछ स्टडी मटेरियल चाहिए, आप पूछ सकते हो, चाहे कमेंट कर दो, टेलीग्राम पे पूछ लो। बाय the way Telegram पे अपनी क्लास का ग्रुप ज्वाइन कर लेना, इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ फॉलो भी कर लेना, ठीक है, एंड डिस्कॉर्ड सर्वर भी ज्वाइन कर लेना, वो भी है अपना, ठीक है। इस lecture में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ properties of carbon compounds, chemical and physical properties दोनों, and last but not the least soap and detergent के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट topic है, एग्जाम में क्वेश्चन आते ही हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं carbon compounds की केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। देखो ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कशन नहीं किया, जितनी भी है वो अच्छे से समझ लो। एग्जाम में अगर आएगा तो टू मार्क्स तक में क्वेश्चन आ जाता है इसमें से, ये मैं आपको बता रहा हूँ। कंबशन, कंबशन का मतलब होता है जलना, ठीक है। तो carbon कंपाउंड जल के क्या देते हैं, ये बात ध्यान रखो। carbon कंपाउंड जल के हमें carbon dioxide, water, heat and light देते हैं, ठीक है। एंड ये कंबशन दिखाया हुआ है। कंबशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, ऑक्सीजन। बिना ऑक्सीजन का कोई चीज़ नहीं जल सकती। सबसे छोटा carbon कंपाउंड यहाँ शो किया हुआ है रिएक्शन में, वो है मीथेन, ठीक है। नोमेनक्लेचर तो आ रहा है ना अच्छे से, तो आप पहचान सकते हो ये मीथेन है, है ना। ये सारी चीज़ें तो आपको आनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ लिखा हुआ है carbon and its compound are used as a fuel. देखो हाँ, ये बात भी सही है, ये फ्यूल की तरह भी यूज़ किए जाते हैं। आपको पता ही है जो हम लकड़ी जलाते हैं भाई, है ना, गाँव में खाना बनाने के लिए। अब ऐसा तो है नहीं कि वहाँ पे गैस वगैरह है तो लकड़ी जला के ही, जो उपले वगैरह होते हैं उनसे जला के ही खाना बनाया जाता है उनके ऊपर। तो वो क्या है एक्चुअली में, अगर आप देखोगे टेक्निकली सारे carbon कंपाउंड ही तो हैं, कार्बन से ही तो मिलकर बने हैं, है ना। वो यही चीज़ बता रखी है कि उनको एज अ फ्यूल भी यूज़ किया जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी रिलीज़ करते हैं। एंड लाइट से तो आपको पता ही है, लाइट भी रिलीज़ करते हैं, जब हीट आएगी तो लाइट भी आ रही है, ठीक है। ये, ये आप कह सकते हो, मैं कहूँ कि ये एक टाइप का ना प्रोपोर्शनल है भाई, लाइट एंड हीट ना एक दूसरे के प्रोपोर्शनल है, क्योंकि लाइट भी एक टाइप की एनर्जी ही है, अगर आप देखोगे, टेक्निकली बता रहा हूँ मैं, ठीक है। बाकी ये चीज़ें जितने भी सैचुरेटेड कार्बन्स होते हैं, सैचुरेटेड कौन से होते हैं, जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड हो, वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके यानी कि एयर में बर्न होके हमें blue and non sooty flame देते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, फिल इन द ब्लैंक्स में पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लेना। Blue and non sooty flame देते हैं। वही अनसैचुरेटेड कैसे देते हैं, येलो शूटी फ्लेम, ठीक है, येलो शूटी फ्लेम देते हैं क्योंकि इनमें जो कार्बन की परसेंटेज है वो ज़्यादा होती है, ठीक है, as compare to saturated hydrocarbons में। ये बात क्लियर है। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ना कार्बन एंड हाइड्रोजन की परसेंटेज लगभग लगभग सेम पड़ जाती है, ठीक है। और मैं कहूँ कि हाइड्रोजन की ज़्यादा होती है, कार्बन की कम होती है, लेकिन अनसैचुरेटेड में सेम पड़ जाती है। और मैं कहूँ कार्बन की परसेंटेज ज़्यादा हो जाती है। अगर मैं ट्रिपल बॉन्ड की बात करूँ, वहाँ पे हाइड्रोजन कम होंगे एंड कार्बन ज़्यादा होंगे, ठीक है, ये बात क्लियर होगी। नेक्स्ट आते हैं ऑक्सीडेशन पे। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है ये समझो, दो टर्म्स होती है, एक होती है ऑक्सीडेशन, दूसरी होती है रिडक्शन।
ये आपको पता है ना, रिडक्शन आपने पढ़ लिया था फर्स्ट चैप्टर में रिडॉक्स रिएक्शन में। तो ऑक्सीडेशन का मतलब क्या, ऑक्सीजन से रिएक्शन या फिर रिमूवल, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन होता है। रिडक्शन में क्या होता है, addition of oxygen, sorry hydrogen, removal of oxygen. यहाँ पे हम ऑक्सीडेशन की बात करें, यानी कि ऑक्सीडेशन होगा मतलब ऑक्सीजन लगाया जा रहा है, ऑक्सीजन दी जा रही है। यहाँ पे कौन करेगा ऑक्सीडेशन, एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। जितने भी अल्कोहल्स होते हैं उनको जब ऑक्सीडाइज किया जाता है तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड में, अ, चेंज हो जाते हैं, ठीक है। एंड कौन करेगा उनको, Potassium permanganate and potassium dichromate. ये है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, याद कर लो, आगे आपको पढ़ने को मिलेगा। यहाँ पे देखो इथेनॉल दिखाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे एक alkaline K M N O four and acidic K two C R two O seven. K two C R two O seven कुछ और नहीं, पोटेशियम डाइक्रोमेट है। And K M N O four क्या है, अल्कलाइन K M N O four, ये है हमारा पोटेशियम परमैंगनेट, ठीक है। ये रिएक्ट करके ये हमें क्या दे रहा है, ये हमें दे रहा है इथेनॉइक एसिड, ठीक है। इथेनॉइक एसिड में क्या है, अब देखो ये बात आपको मैंने पहले ही क्लियर कर दी थी नोमेनक्लेचर में कि जब एल्डिहाइड एंड अल्कोहल की रिएक्शन करेंगे तो हमें ओइक एसिड मिलेगा, यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। यहाँ पे हमें डबल ऑक्सीजन, ये कुछ इस टाइप का बन रहा है, एक ओ एच हो गया, डबल बॉन्ड ओ एंड यहाँ पे ये है, तो कार्बन के चार बॉन्ड बन रहे हैं, ये है हमारा ओइक ग्रुप, ठीक है, समझ में आ गया। एडिशन रिएक्शन का मतलब क्या है, यहाँ पे कुछ चीज़ ऐड होगी, अब कुछ चीज़ क्या ऐड होगी, यहाँ पे हाइड्रोजन ऐड हो रहे हैं, हाइड्रोजन ऐड होगा तो यानी कि ये डबल बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। सिंपल सा लॉजिक है, वैलेंसी पूरी करनी है कार्बन को अपनी, इसी वजह से। किसके प्रेजेंस में हो रहा है, निकल एंड पेडेली, ये है निकल एंड पैलेडियम की प्रेजेंस में, ठीक है। एक चीज़ लिखी है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में जब हम ऐड करते हैं हाइड्रोजन, किसके, कैटलिस्ट की प्रेजेंस में। कैटलिस्ट क्या होता है, जो रिएक्शन को बहुत ज़्यादा तेज कर देता है, वो कैटलिस्ट यहाँ पे क्या है, पैलेडियम एंड निकल, ठीक है, ये होता है। तो वेज, वेजिटेबल जो ऑयल होते हैं उनको वेजिटेबल घी में भी इसी तरीके से कन्वर्ट किया जाता है, मास प्रोडक्शन में काम आता है ये, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में। सब्सटीट्यूशन रिएक्शन क्या होती है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में कुछ नहीं होता है, बस एक सब्सटीट्यूट आ जाता है, मतलब कि एक दूसरे को हटा दिया। यहाँ पे हाइड्रोजन हटाएगा, हटेगा किसी और के द्वारा, वो क्या हेटेरो एटम है कोई दूसरा, ठीक है। यहाँ पे क्लोरीन है, सी एच फोर की रिएक्शन करवाई क्लोरीन गैस से in the presence of sunlight, दे रहा है हमें, हमें क्लोरोमीथेन एंड एच सी एल। ये बात क्लियर है भाई, नोमेनक्लेचर अच्छे से आने चाहिए तभी समझ में आएगा। नेक्स्ट जो हमें मेन कार्बन के कंपाउंड पढ़ने हैं वो है इथेनॉल एंड इथेनॉइक एसिड। भाई इथेनॉल का एसिड बनता है, ये मैंने आपको अभी बताया था, जब इसकी रिएक्शन एल्डिहाइड से करवा दोगे तो ये हमें इथेनॉइक एसिड दे देगा, ठीक है। यहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करी जाए इथेनॉल से तो देखो इथेनॉल के बारे में तो अब तो आपको बहुत कुछ पता ही होगा। अरे जो आप अल्कोहल को रब करते हो ना, सैनिटाइज़र जो है वो एक्चुअली में कुछ और नहीं इथेनॉल ही है, ठीक है।
कलरलेस है, प्लीसेंट स्मेल होती है, बर्निंग टेस्ट होता है इसका, एंड नशा करने के काम भी आता है ये। दिल पे मत लेना, मैं फैक्ट बता रहा हूँ। जो अल्कोहल हम पीते हैं, ड्रिंक करते हैं, वो भी तो अल्कोहल ही है, नशा ही तो करते हैं उससे, और होता क्या है, ठीक है। वाटर में सॉल्यूबल है ये, ऑब्वियस सी बात है, वाटर में सॉल्यूबल है ये सबको पता होगा। एंड ये बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। वॉलेटाइल का मतलब कि ये उड़ जाता है, यानी कि बहुत जल्दी जल्दी उड़ता है ये, क्योंकि इसका बॉइलिंग पॉइंट है कम, 351 केल्विन है भाई। 351 केल्विन में होता क्या है, यूँ उड़ जाता है ये। एंड न्यूट्रल कंपाउंड है ये, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, न्यूट्रल है, ना ही एसिडिक है ना ही बेसिक है, ठीक है। वैसे टेक्निकली अगर देखा जाए ना तो ये एसिडिक होगा, टेक्निकली ये एसिड होगा, लेकिन यहाँ पे न्यूट्रल बताया हुआ है तो आप न्यूट्रल लेके चलना, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज़ की बात की जाए तो इथेनॉल की, जब ये सोडियम से रिएक्ट कर दे करेंगे तो ये सोडियम इथॉक्साइड देते हैं, ठीक है। यहाँ पे C H three C H two O H, यानी कि C two H five O H, कुछ इस टाइप से भी आपको लिखा हुआ मिलेगा। इसे हम इथेनॉल पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? इथेनॉल। सोडियम के साथ रिएक्ट करके सोडियम इथॉक्साइड देगा, हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। सिंपल सी केमिकल रिएक्शन है, सबको आनी चाहिए। बस हुआ क्या है यहाँ पे, जो कार्बन के साथ ओ एच था ना, यहाँ पे अल्कोहल में, यहाँ पे, यहाँ पे आ जा रहा है सोडियम, ठीक है, सोडियम आ जा रहा है और कुछ नहीं हो रहा। क्लियर है? यहाँ पे लिखा भी है this reaction is used as test for ethanol by evolution of H two gas. Check करने के लिए कि अल्कोहल है या नहीं, ये इस रिएक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन का मतलब है कि पानी का निकलना, ठीक है, पानी निकलेगा रिएक्शन में, मतलब जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट है उसमें हमें पानी मिलेगा। जैसे कि ये है इथेनॉल है, conc H two S O four, hot, hot है यहाँ पे, ये क्या है, एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। क्या है? डिहाइड्रेटिंग एजेंट। ये क्या करता है, पानी निकाल देता है। आपने सुना होगा कि ये जो एसिड है ये गला देते हैं। एक्चुअली में होता क्या है, जैसे हाथ पे गिरते हैं ना ये, ये वाटर निकाल देते हैं हमारे उसका, तो बिल्कुल ही वो चीज़ फटने लग जाती है, डिहाइड्रेट कर देता है, ये, ये चीज़ होती है। एंड आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, जो अल्कोहल को हम बार बार रब करते हैं ना, वो, वो यही काम करता है, वो डिहाइड्रेट करता रहता है। छोटा है लेकिन करता डिहाइड्रेट है हमारे हाथों को, इसलिए ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। अल्कोहल्स वगैरह को तभी यूज़ करो जब आप बाहर हो, घर में हो तो सोप का इस्तेमाल करो हाथ धोने के लिए, ठीक है। यहाँ पे अब हो क्या रहा है, ये हटके, ये हटेगा, वाटर हटेगा, तो आपको वैलेंसी मेंटेन करनी है। पहले ये था सी एच कितने थे, फाइव थे, ठीक है, एच थे फाइव, और अगर मैं टेक्निकली देखूं ये फ्री एच थे एंड एक एच इसका हो गया, तो टोटल छः थे, ठीक है। आप यहाँ पे देखोगे तो दो दो चार दो छः, तो टोटल, टोटल छः एच आ गए हैं, यानी कि हमारा law of conservation of mass पूरा हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे बैलेंसी को मेंटेन करने के लिए डबल बॉन्ड लग गया है, अगर एच ज़्यादा लगते तो सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। Physical properties of ethanoic acid पे आ जाते हैं हम। कलरलेस लिक्विड है जिसका सोर टेस्ट है। अरे यार इथेनोइक एसिड है भाई, टेस्ट में खट्टा तो होगा ही है, एंड विनेगर की स्मेल आती है इसमें से। बॉइलिंग पॉइंट 391 केल्विन है, ठीक है। जो प्योर होता है, प्योर जो इथेनॉइक एसिड होता है जिसे फ्रीज किया जाता है, इसको ग्लेशियल एसिटिक एसिड भी बोला जाता है। स्टार मार्क कर लो, एग्जाम में पूछा जा सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है ये टीचर का, ठीक है। ये वाला पोर्शन स्टार मार्क कर लो ग्लेशियल एसिटिक एसिड का, क्लियर है। नेक्स्ट आता है फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ किसकी, इथेनॉइक एसिड। एस्ट्रिफिकेशन, एस्टर एक कंपाउंड होता है, जैसे अल्कोहल होता है, इथेनॉइक एसिड होता है, वैसे ही एक एस्टर होता है। बनता कैसे है, जब हम इथेनॉइक एसिड की रिएक्शन करवा देते हैं इथेनॉल के साथ, एंड यहाँ पे ये जो एसिड है ये है एच टू एस ओ फोर होगा, कॉन्क, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो रहा है, डिहाइड्रेशन हो रहा है, पानी निकल रहा है, तो ये एसिड का, स्ट्रॉन्ग एसिड का काम है, ठीक है। यहाँ आप अगर देखोगे तो हो क्या रहा है, यहाँ पे कितने दो कार्बन है, दो कार्बन, चार कार्बन है, दो कार्बन, दो कार्बन, चार कार्बन पूरा हो रहा है। ये जो ये है ना इसके साथ यहीं पे जाके दो ये हट जा रहा है, हाइड्रोजन हटा एंड ऑक्सीजन जुड़ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, sweet smelling ester is form. ये जो एस्टर होते हैं ना, एस्टर बनते हैं, इनकी स्मेल क्या होती है, बहुत ज़्यादा स्वीट होती है, मीठी स्मेल होती है। जब इन एस्टर्स की हम रिएक्शन एक बेस के साथ, स्ट्रॉन्ग बेस के साथ करवाते हैं जो कि है सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो हमें क्या मिलता है, ये, ठीक है, ये मिलता है हमें C H three C O O N A, clear बात है, एंड अल्कोहल मिलता है, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। एंड इसी को हम क्या बोलते हैं, सेपोनिफिकेशन और सोप फॉर्मेशन, ये इंपॉर्टेंट है। देखो बड़ी आसान सी रिएक्शन है, प्रैक्टिस कर लो, सब समझ में आ जाएगा। पहले हमने इथेनॉइक एसिड की इथेनॉल के साथ रिएक्टर, रिएक्शन करवाई in the presence of H two S O four, वहाँ पे हमें मिला एस्टर, उन, उस एस्टर की reaction N H, N A O H के साथ करवा दी तो हमें C H three C O O N A मिल गया and C H three C H two O H मिल गया, या फिर C H, C two H five O H मिल गया। क्लियर है। रिएक्शन विद बेस, बेस के साथ रिएक्ट करके क्या देता है, सोडियम एसीटेट, ये भी तो सोडियम एसीटेट ही है, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया, बहुत अच्छी बात है। सेम रिएक्शन आ गई ना, तो देखो यही होता है, ऐसी बहुत सारी रिएक्शन नहीं है, सारी कॉमन सी रिएक्शन है, बस थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा लेना, लॉजिक लगा लेना, ठीक है। आई होप आपको इतना समझ आया होगा। Then reaction with carbonates and hydrogen carbonate, carbonates and hydrogen carbonates के साथ रिएक्ट करके क्या देता है, प्रोडक्ट हमें सेम मिलेगा सोडियम एसीटेट। बस ये देखना है आपको क्या क्या, सारा सब कुछ ही सेम मिल रहा है, बस ये देखना है कि मॉलिक्यूल कितने हैं। जैसे कि अगर मैं बताऊं आपको, सोडियम कार्बोनेट के साथ दो मॉलिक्यूल मिल रहे हैं सोडियम एसीटेट के, वहीं सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ हमें एक सिंगल मॉलिक्यूल मिल रहा है। देख रहे हो, यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, बस इतना सा फर्क है।
समझ आया कि नहीं आया यहाँ तक जल्दी से बता दो, थोड़ा सा रश हो गया होगा तुम्हारे लिए, लेकिन देखो इसमें इतना ही है, ज़्यादा डिटेल में भी नहीं जाना हमें कि परेशान हो जाओ। जितना आपके सिलेबस में, जितना आपके लेवल पे, उतना मैंने कराया है। दोबारा से lecture देख लेना, बुक पढ़ लेना, क्लियर हो जाएगा। कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे पूछ लेना, डिस्कॉर्ड पे पूछ लेना, चाहे फिर टेलीग्राम पे पूछ लेना। soaps and detergent पे आ गए हैं हम, स्टार मार्क करो, चलो जल्दी से करो, एग्जाम में पूछने वाला क्वेश्चन है ये। सोप क्या है? Soap is sodium and potassium, sodium और potassium salt of long chain carboxylic acid. ये C seventeen S thirty five C O O N A, last में ये दिखेगा बस, ठीक है। ये होता है सोप की डेफिनेशन, ठीक है। सोप क्या है? ये सॉफ्ट वाटर में ही इफेक्टिव होते हैं। अब यहाँ पे एक और टर्म है, soft water and hard water. आप बोलोगे सर ये कैसा वाटर है, soft water and hard water, मतलब कि वाटर सॉफ्ट भी होता है हार्ड भी होता है। हार्ड का मतलब मैं मारूं किसी को फेंक के तो उसका सर फट जाएगा, ना ना ऐसा नहीं है। सॉफ्ट में क्या होता है, मैग्नीशियम एंड कैल्शियम के आयन नहीं होते, हार्ड वाटर में ये प्रेजेंट होते हैं, समझ गए। मैग्नीशियम कैल्शियम के आयन रिएक्ट कर जाते हैं ये सोडियम इथेनोएट के साथ जो बनता है ना हमारा ये long chain of soap, uh, sodium and potassium carboxylic acid, इसके साथ रिएक्ट कर जाता है ये मैग्नीशियम एंड कैल्शियम के जो भी ये आयंस हैं, और फिर हमें उससे जो मिलता है उसे हम बोलते हैं स्कम। क्या मिलता है हमें? स्कम मिलता है। देख लेना, खारे पानी के साथ हाथ धो के देखना, ऐसे साबुन को लेना जो मीठे पानी में वर्क करता है, खाने खारे पानी में देख लेना, आपको झाग नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है, स्कम देखने को मिलेगा। Detergent are ammonium and ammonium और sulphonate salt of long chain of carboxylic acid. Definition important है, एग्जाम में पूछ ली जाती है। Detergent are effective and बहुत, भाई इफेक्टिव क्यों है? क्योंकि इनमें अमोनियम है एंड सल्फोनेट है, क्लियर है, सोडियम पोटेशियम नहीं है, तो अमोनियम एंड सल्फोनेट है, ये रिएक्ट कर जाते हैं, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। समझ में आ गए। सोप मॉलिक्यूल में क्या है, दो चीज़ें होती है, एक हाइड्रोफिलिक पार्ट होता है एंड हाइड्रोफोबिक पार्ट होता है। हाइड्रोफिलिक पार्ट का मतलब जो पानी में रहता है, फिलिक, फोबिया, फोबिया का मतलब होता है दूर भागने वाला, डर लगना। हाइड्रो का मतलब होता है पानी, तो पानी से दूर भागने वाला पार्ट है एंड पानी के अंदर रहने वाला पार्ट है। यहाँ पे अच्छे से समझाया हुआ है। ये जो बॉल वाला पार्ट है ये हाइड्रोफिलिक पार्ट है, एंड ये वाला जो पार्ट है ये ऐसा टेल वाला, ये है हाइड्रोफोबिक पार्ट, ठीक है। क्लींजिंग एक्शन ऑफ सोप, ये देख रहे हो, इसे हम पढ़ते हैं मिसेल। क्या पढ़ते हैं? Micelle formation. बुक में ना मिसेल फॉर्मेशन के ऊपर एक अच्छा सा डायग्राम दिखा रखा है, उसे देख लेना जरा, एग्जाम में आएगा तो सेम बना के आ जाना, ज़्यादा कुछ नहीं है, बिल्कुल सेम ही है, लेकिन मैं यहाँ पे डायरेक्टली आपको पढ़ा रहा हूँ। सोप कैसे क्लीन करता है। मोस्ट डर्ट इज ऑयली। जी देखो, मैं अगर आपको ज़्यादा ना पढ़ के वैसे टेक्निकली बताऊँ होता क्या है, जैसे कि ये हमारा सरफेस है, ये ऐसे ना, ये है हमारा डर्ट है। ज़्यादातर डर्ट क्या होते हैं, ये होते हैं ऑयली, ठीक है।
जैसे हम पानी के साथ, ऑब्वियसली थोड़ा मीडियम तो होना चाहिए ना रिएक्ट करने के लिए, पानी के साथ हम सोप का या detergent का यूज़ करते हैं, वो यहाँ पे ऐसे लगने लग जाते हैं, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, एक टाइप से आप कह सकते हो सेंट्रीपिटल अंदर को खींचने की कोशिश करते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये उठने लग जाएगा, ये थोड़ा सा यूं हो जाएगा, ठीक है, ऐसे लग गए हैं, ठीक है। अगला लास्ट स्टेप में आपको ऐसा ये जो डायग्राम है ना कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाएगा मिसेल का, ठीक है, ऐसा होता है। आपको जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है वो तो भाई ऑयल के साथ देखने को मिलेगा, एंड जो हाइड्रोफिलिक पार्ट है वो पानी के साथ रहेगा। हाइड्रोफिलिक पार्ट पानी में होता है, इसीलिए जब हम वॉश ऑफ करते हैं तो वो डर्ट भी निकल जाता है। बस इतना सा बताए हुए, ये टेक्निकल स्टफ है। यहाँ देखो, अब मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपको। Most dirt is oily in nature and hydrophobic and attaches itself with dirt. जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है वो डर्ट के साथ अटैच हो जाता है, ठीक है। एक रेडियल स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम मिसेल बोलते हैं। होता क्या है, प-, जैसे हम उसको अच्छे से वॉश करते हैं, सही करते हैं ना, तो वो निकल जाता है पानी के साथ ही, ठीक है। यहाँ देखो मेंशन भी है, magnesium and calcium salt present in hard water react with soap molecule to form insoluble product called scum. मैंने बताया था कि नहीं स्कम के बारे में, वो आ गया। By using detergent insoluble scum is not formed with hard water and cloth get cleaned effectively. Scum की वजह से क्या होता है कि ना क्लीन अच्छे से नहीं हो पाता है। करने को तो हम इतने दिमागदार है कि हम ऐसी खारे पानी के साथ भी धो दें कि अरे छोड़ो ना क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन स्कम दिक्कत देता है। करके देख लेना, कपड़े धो के देख लेना, पता चल जाएगा, ठीक है। तो बच्चों देखो आज के lecture में इतना ही, आपका पूरा ये चैप्टर समाप्त हो जाता है इसी के साथ। कोई डाउट है, कुछ पूछना है, कुछ समझ में नहीं आया है, कुछ भी हो पूछ लेना, ठीक है। डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर लेना अपना, एंड टेलीग्राम पे अपना क्लास का ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पूछ लेना। बाय the way इस lecture को शेयर भी कर दो, थोड़ा सा शेयर करते नहीं हो तुम लोग, थोड़ा शेयर कर दो इसको, एंड लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही रखा होगा, एंड अपने फ्रेंड्स में भी बोल देना। मिलते हैं अगले lecture में, तब तक के लिए धन्यवाद।